बिहार का युवा सठिया चुका है, वो नशे में है, उसको यादव और राजपूत से फुर्सत नहीं मिल रहा है। उसको नहीं पता है कि बिहार इसलिए बर्बाद है क्योंकि बिहार का नेता खत्म तो है ही है, बिहार का युवा भी खत्म है। जेपी हथियार लेकर चलते थे क्या जी? ये लोग अनपढ़ लोग हैं और जाति में अगर इसको कोई बांट रहा है तो सबसे बड़ा अनपढ़, सबसे बड़ा गंवार, सबसे बड़ा इलिटरेट है वो। युवा सोच रहा है अरे बाप रे, राजपूत और यादव खतरे में है, लाठी लो, जाओ और बचाओ वरना कुछ गड़बड़ हो जाएगा। पागल हो गया है सब भाई। कि तेजस्वी यादव, नरेंद्र मोदी और नीतीश कुमार जातिवाद करे तो लगता है कि उसको वोट चाहिए तो वो जातिवाद कर रहा है, लेकिन एक आम नागरिक जिसका बाप साइकिल चला के खेत में जाता होगा ना, वो लिखता है Facebook पर कि बदल देंगे जातिवाद करेगा तो, यादव है हम, एक लिखता है राजपूत है हम। ये कोई बात हुआ? उसका बाबू और उसका माई जाके नौकरी कर रहा है पांच पांच हजार का, उसको खाने का बढ़िया खाना नहीं है और वो कह रहा है छोड़ूंगा नहीं, बर्बाद कर दूंगा। अरे बाबू आई I am में जाके बर्बाद करो ना। ये सब पागल है सब। ये सबको मिला है जियो का रिचार्ज और उस रिचार्ज में बिहार का युवा उठता है तो ट्वीट करता है, ट्वीट नहीं कर पाता है तो Facebook पर लिखता है और लिखता है कि सुनो हमारे जात पर, हमारे इस पर उठा दिए उंगली तो उंगली काट देंगे। ऐसे पूछ लो कि पेन का स्पेलिंग क्या है तो बोलेगा पी ए ए ए एन। मैं राणा का वंशज हूं, मैं ये हूं, मैं यदुवंशी हूं। बाप यदुवंशी और रघुवंशी दोस्त थे, ये सब पढ़वे नहीं किया है। हम लोग समाज के वो लोग हैं जिनको समाज आगे बढ़ाना है और ये लोग जातिवाद करके इंटरनेट बंद करवाया, ये लोगों ने चिल्ला चिल्लाकर कई निर्दोषों को फंसाया, उनके चलते कई अच्छे लोग, कई अच्छे नागरिक परेशान हैं और इनको लग रहा है कि अपने जात को बचा रहे हैं। ये ठेकेदार हैं, वो ठेकेदार जो दस परसेंट घूस देंगे और अपने पास सब पैसा रख लेंगे, ये ठेकेदार हैं। हमारा शहर दिल्ली जैसा हो, बंबई जैसा हो, वो ऐसा सोच ही नहीं पा रहे हैं। वो सुबह उठते हैं और लिखते हैं I support फलना चिलना, I support X Y Z. उनका पूरा जीवन इसी में है। आज छपरा में इंटरनेट बंद है, मेरे हजारों दोस्त ऐसे हैं जो वर्क फ्रॉम होम करते हैं, IT sector के हैं और वो लोग तड़प रहे हैं, उनका सैलरी कटेगा। नेट क्यों बंद हुआ? नेट इसीलिए बंद हुआ क्योंकि ये लोग इसको यादव और राजपूत का मामला बनाया है। तो संविधान कहता है कि आपको कोई मारे तो आप उसका मर्डर कर दीजिए। संविधान कहता है कि कानून है, आप कानून के दायरे में हैं। अगर आप अपने आप को भारतीय मानते हैं तो आप संविधान से ऊपर नहीं है, तो आप जाकर घर जला दीजिएगा। तो जो जो गलती करेगा उस पर सजा दिया जाएगा। कि जब निर्भया के साथ हुआ था तो कैंडल लेकर Rajput Yadav, भूमिहार, ब्राह्मण, कोयरी, कुर्मी नहीं खड़े थे, वहां इंसान खड़े थे जो इस बात का मांग कर रहे थे कि निर्भया के गुनहगारों को सजा दी जाए। इंटरनेट के बैन के चलते बैंक में काम नहीं हो रहा है। मोहित जी, एक बूढ़ा आदमी जिसका बेटा मलेशिया में रहता है, वो पैसा भेजा है, उसका दवाई कहां से आएगा? बैंक का सर्वर डाउन है और ये लोग राजपूत और यादव कर रहे हैं। सिर्फ इंटरनेट बैन हुआ है राजपूत और यादव के चलते।
छपरा का मुबारकपुर गांव अखाड़ा बना हुआ है। अखाड़ा किस बात का? तो यादव और राजपूत के लड़ाई का। यादव और राजपूत की लड़ाई शुरू कैसे हुई? तो वहां पर मुखिया पति विजय यादव तीन लड़कों को पकड़कर जो आरोप लग रहा है उसमें वो पिटवाते हैं। इसके बाद से माहौल सोशल मीडिया पर बनता है।
जाति खोजने वाले लोग कहते हैं कि विजय यादव तो यादव है और तीन मार खाने वाले लड़के राजपूत हैं, तो एक यादव ने राजपूत के लड़कों को मार दिया। इसके बाद से वहां पर महापंचायत और ना जाने क्या क्या होता है, और उसका परिणाम है कि छपरा जल उठा था या कह लीजिए कि उबल रहा था, वहां पर इंटरनेट बंद है। और आज भी छपरा का जो वो दो प्रखंड है, वहां पर उस गांव में, उस ब्लॉक में कोई बाहर का आदमी इतनी आसानी से नहीं घुस पा रहा या उसके घुसने की इजाजत नहीं है। आगे हम इसी बारे में चर्चा करेंगे कि आखिरकार यादव और राजपूत की लड़ाई वो कैसे बना। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप अभी जनता जंक्शन देख रहे हैं। हमारे साथ बातचीत करने के लिए प्रशांत जी मौजूद हैं। सबसे पहला सवाल ये रहेगा कि एक विजय यादव यादव हैं, मुखिया पति हैं, वो तीन लड़कों को उठवाते हैं, पिटवाते हैं, कानूनन वो जुर्म था, वो तीन लड़का उनके ऊपर केस करता, चाहे जो भी होता, कानून अपना काम करता, लेकिन यादव और राजपूत कैसे हो गया?
देखिए, आज जरूरी था इस बात पर बैठकर किसी संस्था का बात करने का जिसको 25 करोड़ लोग महीने में देखते हैं। जनता जंक्शन अगर 25 करोड़ लोगों तक पहुंचता है तो हमारा फर्ज है मोहित जी कि हम लोगों को समझाएं कि जब निर्भया के साथ हुआ था तो कैंडल लेकर राजपूत यादव भूमिहार ब्राह्मण कोयरी कुर्मी नहीं खड़े थे, वहां इंसान खड़े थे जो इस बात का मांग कर रहे थे कि निर्भया के गुनहगारों को सजा दी जाए। हम चाहते हैं कि इस बात का विरोध हो, अगर कोई अपराध करेगा तो उसको कानून नहीं छोड़ेगी, लेकिन हमको दुख होता है, हम राजपूत हैं, ऑन कैमरा बोल रहे हैं, लेकिन हमको दुख होता है कि राजपूत और यादव की लड़ाई ये लड़ाई बनकर रह गई है। जिसने गलत किया, जिसने गुनाह किया, उसको सजा दीजिए, लेकिन आप समझिएगा ग्रुप बटा हुआ है Facebook पर, व्हाट्सएप पर, वीचैट पर। हमको पता है कि छपरा के कई लोग, अरे इंटरनेट के बैन के चलते बैंक में काम नहीं हो रहा है मोहित जी। एक बूढ़ा आदमी जिसका बेटा मलेशिया में रहता है, वो पैसा भेजा है, उसका दवाई कहां से आएगा? बैंक का सर्वर डाउन है, और ये लोग राजपूत और यादव कर रहे हैं। सिर्फ इंटरनेट बैन हुआ है राजपूत और यादव के चलते। माहौल खराब कर रहे हैं लोग लिखकर। हम बता रहे हैं, अगर किसी ने अपराध किया है आप उसका विरोध करिए, आप छपरा या किसी चौक पर खड़े होकर कैंडल दिखाइए, सरकार को ट्रेंड करवाइए Twitter पर। लेकिन आप कह रहे हैं कि राजपूत और यादव हो गया। बिहार का युवा सठिया चुका है, वो नशे में है, उसको यादव और राजपूत से फुर्सत नहीं मिल रहा है। उसको नहीं पता है कि बिहार इसलिए बर्बाद है क्योंकि बिहार का नेता खत्म तो है ही है, बिहार का युवा भी खत्म है। आप बताइए हमको, अगर कोई गुनाह करता है तो उसका जाति देखिएगा आप। यही सब कहता है सब कि हम सनातन और हिंदू हैं, और आज ये सब बट गया सब राजपूत यादव में, कल बट जाएगा कोयरी कुर्मी में, परसों बट जाएगा ब्राह्मण भूमिहार में। ये ये कोई बात होता है? छपरा में जिसने गुनाह किया उसके लिए आप पोस्ट लिखिए। हम as a media house rose story करते हैं आप मोहित जी, लेकिन आप क्या कहते हैं कि जिसने मारा जो मारा वो जेल में जाएगा, सिंपल बात है। और आप Rajput Yadav करके समाज को बांटने का काम कर रहे हैं और छोड़ दीजिए ये सब बात। हमने एक पोस्ट लिखा था Facebook पर, जिक्र करना चाहते हैं, हो सकता है कई लोगों को बुरा लग जाए। हमने लिखा था कि यहाँ के युवा सठिया चुके हैं, उनके मन में लालसा नहीं है कि हमारा शहर दिल्ली जैसा हो, बंबई जैसा हो। वो ऐसा सोच ही नहीं पा रहे हैं। वो सुबह उठते हैं और लिखते हैं I support फलना चिलना, I support X Y Z. उनका पूरा जीवन इसी में है। आज छपरा में इंटरनेट बंद है, मेरे हजारों दोस्त ऐसे हैं जो वर्क फ्रॉम होम करते हैं, IT sector के हैं, और वो लोग तड़प रहे हैं, उनका सैलरी कटेगा। नेट क्यों बंद हुआ? नेट इसीलिए बंद हुआ क्योंकि ये लोग इसको यादव और राजपूत का मामला बनाया है। ये इंसानियत का मामला है। अगर आपको हम मार दे, आपका मर्डर कर दें, तो हम राजपूत और भूमिहार का बात थोड़ी होगा। बात हुआ कि हमने आपका कत्ल किया, हमको जेल होगा, फांसी होगा, लेकिन आप यहां जात बात दीजिएगा। तो यहां के लोग पागल हो चुके हैं, उनको डेवलपमेंट से मतलब नहीं है। अरे भाई, कोई गलती किया है तो आप सड़क पर जाकर शांतिपूर्वक विरोध करिए। शांतिपूर्वक विरोध जो भी करता है उसकी बातों को सुनी जाती है। सब बात छोड़ दीजिए। अन्ना हजारे ने क्या किया था याद करिए, उन्होंने शांतिपूर्वक पूरे सरकार को गिरा दिया था। जेपी ने क्या किया था? जेपी हथियार लेकर चलते थे क्या जी? ये लोग अनपढ़ लोग हैं और जाति में अगर इसको कोई बांट रहा है तो सबसे बड़ा अनपढ़, सबसे बड़ा गंवार, सबसे बड़ा इलिटरेट है वो।
बात इतना ही तक नहीं हो रहा, बात अभी भी हो रहा है कि कोई क्या एक एक पक्ष जो है वो कह रहा है कि प्रशासन राजपूत को पकड़ रही है, यादव को तो छोड़ रही है। वो जो यादव वाला पक्ष है वो कह रहा है कि प्रशासन में तो अभी यह सब न भरा पड़ा है, इसीलिए प्रशासन यादव को पकड़ रही है, प्रशासन राजपूत को नहीं पकड़ रहा है।
इन लोगों को पता क्या है बॉस? आप समझिएगा, विजय यादव के घर की कुर्की जब्ती होती है और जो लोग घर जलाने जाते हैं जिनका साक्ष्य मिला है वीडियो में, उनकी कुर्की जब्ती होती है। ये बिल्कुल सही है, आप घर थोड़ी जला दीजिएगा। अरे भाई, इस दुनिया में सबसे बड़ा संविधान है, हर आदमी कहता है, हर पॉलिटिकल पार्टी कहती है, भाजपा, कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, आरजेडी तो पॉलिटिकल पार्टी को बचाने के लिए मुहिम चला रही है, तो संविधान से बड़ा तो कुछ नहीं है। तो संविधान कहता है कि आपको कोई मारे तो आप उसका मर्डर कर दीजिए। संविधान कहता है कि कानून है, आप कानून के दायरे में हैं। अगर आप अपने आप को भारतीय मानते हैं तो आप संविधान से ऊपर नहीं है, तो आप जाकर घर जला दीजिएगा। तो जो जो गलती करेगा उस पर सजा दिया जाएगा। आप समझिए, अगर ये मामला ऐसा हुआ होता, लोगों ने शांतिपूर्वक पटना में आकर प्रदर्शन किया होता, कैंडल दिखाया होता, क्या सरकारें नहीं जगती? अरे भाई, लोगों ने अपना हड़ताल करके भूख भूख हड़ताल पर बैठकर सारी मांगों को सरकार से मनवा लिया है, लेकिन आप सिर्फ और सिर्फ जाति के भेद में घुसे हुए हैं, आपका दिमाग पागल हो चुका है। आज का युवा जिसको उठकर यह सोचना चाहिए कि बेंगलोर में इतना आईटी का हब क्यों हो गया, बिहार में नहीं है, वो युवा सोच रहा है अरे बाप रे, राजपूत और यादव खतरे में है, लाठी लो, जाओ और बचाओ वरना कुछ गड़बड़ हो जाएगा। पागल हो गया है सब भाई। ये सबको सोचना चाहिए कि पढ़ लिख लें। ये सोचता है सब कभी आईआईटी में जाने का, ये सोचा है सब कि कभी हम कोई नया इन्वेंशन कर दें, कोई साइंटिस्ट वाला काम कर दें। ना ना, ये सोचता है बाप रे मैं मैं राणा का वंशज हूं, मैं ये हूं, मैं यदुवंशी हूं। बाप यदुवंशी और रघुवंशी दोस्त थे, ये सब पढ़वे नहीं किया है। हम लोग समाज के वो लोग हैं जिनको समाज आगे बढ़ाना है, और ये लोग जातिवाद करके इंटरनेट बंद करवाया, ये लोगों ने चिल्ला चिल्लाकर कई निर्दोषों को फंसाया, उनके चलते कई अच्छे लोग, कई अच्छे नागरिक परेशान हैं और इनको लग रहा है कि अपने जात को बचा रहे हैं। ये ठेकेदार हैं, वो ठेकेदार जो दस परसेंट घूस देंगे और अपने पास सब पैसा रख लेंगे, ये ठेकेदार हैं।
अब आखिरी सवाल रहेगा कि राजपूत यादव जो लोग कहता है कि हम कि फलनवा भैया हैं वो यादवों के नेता हैं, फलनवा नेता है वो राजपूतों के नेता है। आज सत्ता में तेजस्वी यादव भी हैं, तेजस्वी यादव कुछ नहीं इस पर बोलते हैं। इस पर सत्ता पक्ष का मतलब जो विपक्ष में है सिर्फ वही बोल रहा है, सत्ताधारी पक्ष का तो कोई नहीं बोल रहा है।
अब
जबकि एक धड़ा तो मानता है ना कि वो हमारा नेता है, तो जातिवाद करने वाला लोग इसको इस पर ध्यान काहे नहीं देता?
देखिए, राजनीति का खेल बहुत अनोखा है मोहित जी, लेकिन हमको पता है क्या, हम इस बात से बहुत नाराज हैं, मेरा दिल रो रहा है कि देखिए तेजस्वी यादव, नरेंद्र मोदी और नीतीश कुमार जातिवाद करें तो लगता है कि उसको वोट चाहिए तो वो जातिवाद कर रहा है, लेकिन एक आम नागरिक जिसका बाप साइकिल चला के खेत में जाता होगा ना, वो लिखता है Facebook पर कि बदल देंगे जातिवाद करेगा तो, यादव है हम, एगो लिखता है राजपूत है हम, ये कोई बात हुआ? उसका बाबू और उसका माई जाके नौकरी कर रहा है पांच पांच हजार का, उसको खाने का बढ़िया खाना नहीं है, और वो कह रहा है छोड़ूंगा नहीं, बर्बाद कर दूंगा। अरे बाबू आई I am में जाके बर्बाद करो ना। तो ये सब देश को नष्ट कर रहा है। हमको पुलिस प्रशासन और नेताओं का कोई दिक्कत नहीं है, हमको किसी आदमी से कोई मतलब नहीं है। हमको दुख है बिहार के उन युवाओं के लिए जिन युवाओं ने बिहार को बर्बाद कर दिया। उसको यादव राजपूत के अलावा कुछ भी नहीं दिख रहा है, वो पागल हो चुका है। वो कह रहा है कि मैं यदुवंशी हूं, ये वो कह रहा है मैं रघुवंशी हूं, उसके अलावा कोई काम नहीं है उसको। अगर छपरा वाला मामला यादव राजपूत का मामला नहीं हुआ होता, लोग कैंडल मार्च किए होते तो होता, लेकिन ये सब भूसा, ये सब पढ़वे नहीं किया, ये सब देखा क्या है भाई, ये सब पागल है सब। ये सबको मिला है जियो का रिचार्ज, और उस रिचार्ज में बिहार का युवा उठता है तो ट्वीट करता है, ट्वीट नहीं कर पाता है तो Facebook पर लिखता है, और लिखता है कि सुनो हमारे जात पर, हमारे इस पर उठा दिए उंगली तो उंगली काट देंगे। इससे पूछ लो कि पेन का स्पेलिंग क्या है तो बोलेगा P A A A N, इसको पेन का स्पेलिंग नहीं पता होगा। ये सब बर्बाद कर रहा है देश को। और सबसे दुख की बात यह है कि ये लोग ये समझ नहीं पा रहा है कि दिल्ली बंबई जैसा पहुंचने में बिहार को कितना समय लगेगा। कंक्लूड कर रहे हैं मोहित जी, इन लोग को इस बात का ख्वाहिश नहीं है कि जो बिहार आज सबसे निचले पायदान पर आता है वो कभी आगे बढ़ पाए। ये सब जाहिल जैसा बात करता है, इसको इस बात का, अरे भाई ये सब नौकरी करने जाएगा सब दिल्ली पंजाब, कोई पढ़ा लिखा होगा तो जाके बेंगलोर कर लेगा नौकरी, लेकिन बिहार में तो नौकरी नहीं है ना। ये सब अच्छा आज तक देखे कोई राजपूत यादव लाठी लेकर आया हो पटना में और कहा हो कि बेरोजगारी नहीं दोगे तो अपना मुड़ी फोड़ लेंगे? ना ना ना, आत्मदाह करता है सब, कब करता है? बोला हमारे जात को बोल दिया तो आग लगा लेंगे। ये नहीं स्विमिंग पूल के लिए मांगता है, एगो फाइव स्टार होटल बिहार में है जी, तो ये मांगा कभी? तो ये सब अनपढ़ है सब, ये सबको सिर्फ एगो जात दिखता है और उसी को लेकर मर कट रहा है सब, और कुछ इसका बात नहीं है।
बाकी मुबारकपुर कांड, छपरा कांड को लेकर आप क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। तमाम जानकारी हम अब तक भी आपको पहुंचाते रहे, आगे भी पहुंचाते रहेंगे। आप जनता जंक्शन को देखते रहिए। कैमरे के विशाल खड़े हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।